जय हिंद, Future Of India और आप सभी लोगों का स्वागत है। मैं हूं हिमांशु कुमार। इस वीडियो में बात करने वाले हैं Prism Globe Ventures Limited company के बारे में। उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी में इस कंपनी की स्थापना हुई थी, लेकिन उन्नीस सौ तिहत्तर से अब तक देखेंगे तो एक कंपनी संघर्षरत ही दिख रही है। उन्नीस सौ तिहत्तर से लेकर दो हज़ार बाईस के बीच में कंपनी के कुछ ही साल ऐसे आए हैं जब इस कंपनी के दिन अच्छे चल रहे हों, बाकी के साल में कंपनी के दिन बुरे ही चलते हुए नजर आ रहे हैं इतने दिनों से। इसलिए मैंने कहा कि जब से ये कंपनी बनी है तब से संघर्षरत ही दिख रही है। पहले इस कंपनी का नाम था Gromo trade and consulting limited. Basically यह कंपनी trading के बिजनेस से जुड़ी हुई है, लेकिन बाद में नाम चेंज हो गया, लेकिन काम चेंज नहीं हुआ। अभी भी यह कंपनी trading के ही बिजनेस से जुड़ी हुई है और आप देखेंगे तो commodity, finance, sports and entertainment activity के अंदर ये कंपनी trading करती है। पाँच साल सिर्फ ऐसे रहे जब इस कंपनी के बहुत अच्छे दिन चले, और ये पाँच साल भाजपा की सरकार जब बनी, नरेंद्र मोदी की सरकार बनी दो हज़ार चौदह से लेकर दो हज़ार उन्नीस के बीच में, यही पाँच साल इस कंपनी के लिए काफ़ी अच्छे रहे। काफ़ी अच्छा तरीके से काम हुआ इस कंपनी के अंदर, जिसकी वजह से कंपनी का शेयर प्राइस अपने बूम पर था। दो हज़ार चौदह से लेकर दो हज़ार उन्नीस तक इस कंपनी का शेयर प्राइस दो रुपये से बढ़कर अस्सी रुपये तक चला गया था, लेकिन दो हज़ार उन्नीस के बाद इसके बुरे दिन आने शुरू हो गए और उसके बाद शेयर प्राइस कम होते गया। फाइनली दो हज़ार इक्कीस में जाकर शेयर प्राइस थोड़ा सा फिर बढ़ा और दो हज़ार इक्कीस में बढ़कर इसका प्राइस फिर से एक बार पंद्रह सोलह रुपये के आसपास तक गया था, लेकिन उसके बाद फिर प्राइस डाउन होने लगा। और अभी जब मैं वीडियो बना रहा हूँ तो प्राइस डाउन हो होकर दो रुपये पंचानवे पैसा के आसपास इस कंपनी का शेयर प्राइस ट्रेड कर रहा है। पिछले एक माह से इस कंपनी का शेयर प्राइस लगातार डाउन जा रहा है, एकदम कंटिन्यूअस में। पिछले एक माह में स्टॉक तकरीबन चालीस परसेंट टूट चुका है। पिछले एक सप्ताह से तो इस स्टॉक में लोअर सर्किट चल रहा है। लोअर सर्किट चलने की वजह से पिछले एक सप्ताह में स्टॉक और डाउन हुआ है और आज के दिन भी तकरीबन दो परसेंट के आसपास इस स्टॉक में गिरावट देखने को मिली है। और जब मैं वीडियो बना रहा हूँ तो दो रुपये पंचानवे पैसा पर यह स्टॉक आकर ठहर गया है। मुद्दे की बात यह है कि इस कंपनी में हमें करना क्या है, जिन लोगों का इसमें इन्वेस्टमेंट है उन्हें क्या करना चाहिए, या कोई नया व्यक्ति इसमें आना चाहता है तो उससे इसमें आना चाहिए नहीं, यानी कि इस कंपनी का शेयर बाई करना चाहिए नहीं, इसी के बारे में इस वीडियो में बात होगी। देखिए, एक बात तो स्पष्ट है कि काफ़ी दिनों से कंपनी जब संघर्षरत है, इतने दिनों में कंपनी ने कुछ अच्छा नहीं किया तो आने वाले समय में बहुत अच्छा कर लेगी, इस बात की संभावना थोड़ी कम नज़र आती है इसे आमतौर पर देखें तो। लेकिन जब हम इसका टेक्निकल और फंडामेंटल एनालिसिस करते हैं तब थोड़े से आंकड़े कुछ और कहते हैं। पहले टेक्निकल एनालिसिस के माध्यम से समझते हैं। टेक्निकल एनालिसिस ये कहता है कि इस कंपनी का ग्राफ अभी डाउन ट्रेंड में है, यानी कि जो चार्ट पैटर्न है, और इस कंपनी का शेयर प्राइस अभी और डाउन जाएगा। कहाँ तक डाउन जा सकता है? इस कंपनी का जो पहला स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल निकल कर सामने आ रहा है वो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है एक रुपये छप्पन पैसा का, और दूसरा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है एक रुपये इकतीस पैसा का। यानी कि दो रुपये पंचानवे पैसा से प्राइस अभी डाउन जाकर जा सकता है एक रुपये छप्पन पैसा तक, वहाँ पर भी नहीं रुका तो उसके नीचे जा सकता है एक रुपये तीस पैसा तक, लेकिन वहाँ तक जाकर ठहर जाएगा प्राइस, इसकी भी संभावना कम है, क्योंकि शेयर बाजार में कुछ फिक्स नहीं होता, कुछ ग्रांटेड नहीं कहा जा सकता। लेकिन सपोर्ट और रेजिस्टेंस बेसिकली एक मेजरमेंट का काम करते हैं। सामान्यतः ऐसा होता है कि जब प्राइस अपने सपोर्ट के पास जाता है तो वहाँ तक जाकर ठहर जाता है और उसके बाद प्राइस फिर रेजिस्टेंस की तरफ ऊपर की तरफ जाने लगता है। तो आप मान कर चलिए कि डेढ़ रुपये तक जाने के बाद प्राइस फिर से ऊपर की तरफ जाना शुरू होगा और इसके जो रेजिस्टेंस लेवल है वो भी आपको बता देता हूँ, वो पाँच रुपये और सात रुपये के आसपास हैं। तो पाँच रुपये तक जाने में तो अभी से इस स्टॉक को काफ़ी टाइम लगेगा क्योंकि इस स्टॉक का फंडामेंटल उतना अच्छा नहीं है, फंडामेंटल कुछ अलग ही बात कर रहा है। फंडामेंटल के बारे में आपको बता रहा हूँ। देखिए, फंडामेंटली कोई बहुत बुरा स्टॉक नहीं है, जिस मार्केट के लिहाज की कंपनी है उसके हिसाब से फंडामेंटल अब धीरे धीरे बेहतर होने लगा है। अभी यदि आप देखेंगे तो इस कंपनी का जो शेयर प्राइस है अपने बुक वैल्यू से ऊपर है, यानी कि एक लेखा से कहें तो थोड़ा सा ठीक नजर आता है। सामान्यतः जो कंपनियां होती हैं उनके शेयर प्राइस बुक वैल्यू से अधिक ही होने चाहिए, जो कि इस कंपनी का है। इसके अलावा छोटी कंपनी होने के बावजूद इन दिनों जो पेनी स्टॉक में देखा जाता है जिनका आर ओ सी और आर ओ ई निगेटिव में होता है, इस कंपनी का पॉजिटिव में है, तो यह भी एक अच्छा साइन दे रहा है। इसके अलावा कंपनी के ऊपर कुछ ज़्यादा कर्ज नहीं है और कर्जा देखेंगे तो पिछले क्वार्टर के मुकाबले इस बार कर्जा थोड़ा सा कम हुआ है। पिछले क्वार्टर में जहां एक करोड़ चौंतीस लाख का कर्ज था, इस बार कम होकर एक करोड़ अट्ठाईस लाख हो गया है। और कंपनी का जो रिजर्व है वह भी पिछले क्वार्टर के मुकाबले इस बार बढ़ा है। पिछले क्वार्टर में जहां इस कंपनी का रिजर्व सिर्फ पंद्रह करोड़ था, अभी बढ़कर ये संतावन करोड़ हो गया है। जबकि आप देखेंगे क्वार्टर टू का जो रिजल्ट आया वो कुछ खास अच्छा नहीं आया है, क्योंकि इसमें इस कंपनी का जो रेवेन्यू है पिछले क्वार्टर के मुकाबले कम हुआ है। पिछले क्वार्टर में जहां इस कंपनी की टोटल कमाई बावन करोड़ हुई थी, अभी कम होकर सिर्फ छियालीस सॉरी बावन लाख हुआ था, अभी कम होकर सिर्फ छियालीस लाख रह गया है। तो जब रेवेन्यू कम हुआ है तो फ्री कैश फ्लो यानी कि रिजर्व पैसा बढ़ कैसे रहा है? ये बढ़ इसलिए रहा है क्योंकि कंपनी का प्रॉफिट बढ़ रहा है। आपके मन में सवाल आ सकता है कि कमाई कम होने के बावजूद प्रॉफिट कैसे बढ़ा है? प्रॉफिट बढ़ गया है क्योंकि कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट और ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन बढ़ गया है। पहले जान लीजिए प्रॉफिट कितना बढ़ा है। पिछले क्वार्टर में जहां इस कंपनी का टोटल प्रॉफिट दो करोड़ चौरासी लाख हुआ था, क्वार्टर टू में बढ़कर यह तीन करोड़ बावन लाख हो गया है। प्रॉफिट इसलिए बढ़ा है क्योंकि कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन पिछले क्वार्टर से बढ़कर अभी देखेंगे तो अंठावन परसेंट का आसपास हो गया है। इसी वजह से कंपनी का प्रॉफिट बढ़ा है। प्रॉफिट बढ़ा है तो कंपनी ने रिजर्व, जो कंपनी का रिजर्व पैसा है वो बढ़ा है कंपनी का, और उसकी वजह से कंपनी का कर्जा भी कम होते हुए दिख रहा है। यानी कह सकते हैं कि फंडामेंटल में सुधार होते हुए दिख रहा है, लेकिन इसमें समय लगेगा। सिर्फ एक क्वार्टर के बेसिस पर ऐसा नहीं कहा सकता कि फंडामेंटल काफ़ी स्ट्रांग हो गया है। ऐसे अगर दो तीन क्वार्टर तक रिजल्ट अच्छे आते रहते हैं तब माना जाए कि फंडामेंटल सुधार हो रहा है, और फंडामेंटल जब सुधार होगा तो जाहिर सी बात है कंपनी मजबूत बनेगी। जब मजबूत बनेगी तो इसके चार्ट पैटर्न में तेजी आना देखा जाएगा और फिर इसके बाद कहा जाएगा कि हाँ अब ये स्टॉक भरोसेमंद के लायक है, इसमें इन्वेस्टमेंट किया जा सकता है। नया व्यक्ति अभी इसमें इन्वेस्टमेंट करने के बारे में मत सोचिएगा। जिसके पास है अगर काफ़ी लॉस में है तो आप निकल सकते हैं, या बने रहना चाहते हैं तो कुछ और समय इस स्टॉक को दे सकते हैं, कम से कम एक दो क्वार्टर के रिजल्ट आने तक। उम्मीद करता हूँ आप मेरी बातों को समझ पा रहे होंगे। ये वीडियो और जानकारी आपको पसंद आई होगी। मन में कोई भी सवाल है, कन्फ्यूजन है तो उस comment में जरूर पूछिए। यदि आप चाहते हैं मुझसे पर्सनली जुड़कर बातें करने के लिए तो आप मुझे Instagram पे फॉलो कर लीजिए। और आपके पास शेयर बाजार में इन्वेस्टमेंट करने का डीमेट अकाउंट नहीं है तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा आप Angel One के साथ अपना Free Demat Account ओपन करा सकते हैं, जिसमें अकाउंट ओपन कराने का कोई चार्ज नहीं लगता है और उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।